नमस्कार दोस्तों मैं संतोष वर्मा आपका अपनी यूटीब चैनल जोल्री हाउस में स्वागत करता हूँ आज की वीडियो में मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ पुराने सोने की जोल्री को हम खुद अपने इलेक्टिक बट्टी में कैसे मेल्ड करते हैं आप पूरी वीडियो को जरूर देखना वीडियो को इसके बिल्कुल नहीं करना इस वीडियो को हमारी जोल्री भाई भी जरूर देखे और जाने कि हम अपने दुकान पर सोने की जोल्री को कैसे मेल्ड कर सकते हैं और जो हमारी एक्ष्टा छीजात होती है, उसको हम कैसे बचा सकते हैं, पर तो यही कहूंगा कि हर जोलस भाई को अपने दुकान पर इसे जरूर लगाना चाहिए, तो देखते हैं आगे की वीडियो को, सबसे पहले हमने कुठाली लिया, कुठाली भी हमें फरनेस के साथ मिल लिया है, कुठाली में डालने के बाद हम इसमें सुहागा डालेंगे, सुखा सुहागा, को सुहागा इसमें डाल दिया, इसके बाद देखते हैं, यह देखिए हमारा फरनेस, इलेक्टिक भठी, इसको मैंने दस मिन पहले करीब ओन कर दिया था, ताकि एक हेटिंग लेबल इससे थूदा हम साइट में रखते हैं, बीचो बीच, इसके बाद हमें यह ओपर का जो डखकरने कवर हैं, इसको मिया हाँ से ढख देगे, ढखने के बाद हमें वेट करना है, 1050 के लिमिट का, 1050 का जो लिमिट होता है, इसने हमारा गूल्ड मेल्ट हो जाता है, तो यहां आप देखो 150 होते ही ही और कठ हो गया इसके बद सुच्क को हमें ऑफ कर देना है यानि MCB को गिरा देना है फिर हम ठकन को खोलेंगे यह देखी अंदर किसा जो कुठाली में गॉल्ड था ुट हो चुकी है बट इसको अच्छे तरह मिलाने के लिए हमें कारवन का रओड मिलत को मिलाने के बाद हम कुठाली को बाहर निकाल सकते हैं, गोल्ड हमारा अची तरीके से मेल्ट हो चुका है, आप यह देखिए, इसको बाहर निकाल रहे हैं, हमारी पिछली लेटेस्ट कलेक्शन, गोल्ड नेकले सेट की डिजाइन की वीडि़ो आप जरूर देखें, मैंने इ देखिए, गोल्ड हमारा मेल्ट हो चुका है, फरनेस के बारे में और अथिक जानकारी के लिए, आप मुझसे कमिट बॉक्स में जाकर पूछ भी सकते हैं, अगर आप ऑनलाइन इसे खरीदना चाहते हैं, तो मैंने इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, इस कर?